तो गाइस जैसे आपको पता है कि अगर आपको diabetes है तो अगर आपने अपनी diabetes को रिवर्स करना है तो आपको हर फूड खाने से पहले उसका ग्लाइसेमिक लोड चेक करना पड़ेगा, क्योंकि ग्लाइसेमिक लोड, जिस फूड का ग्लाइसेमिक लोड ज़्यादा होगा वो फूड आपके लिए सेफ नहीं है, और जिस फूड का ग्लाइसेमिक लोड कम होगा वो फूड आपके लिए सेफ है, वो फूड आपकी जो ब्लड शुगर लेवल है उसको बहुत कम बड़ा स्पाइक करेगा। तो गाइस इसी बेसिस पर मुझे एक सब्सक्राइबर ने एक क्वेश्चन पुट किया है कि भैया क्या हम नॉनवेज diabetes रिवर्सल में खा सकते हैं, क्या हम diabetes को रिवर्स करने या diabetes की रिवर्सल जर्नी में क्या हम नॉन वेज खा सकते हैं, जैसे chicken, फिश, मटन एक्सेट्रा। तो इसी, इसी पर मैंने आज ये वीडियो बनाई है ताकि आप सब लोगों को पता चल सके कि आप सब लोगों का ये कंफ्यूजन दूर हो सके कि क्या अगर आपको भी diabetes है तो क्या आप अपनी diabetes में, आप अपनी diabetes रिवर्सल जर्नी में क्या आप भी नॉनवेज खा सकते हैं। सो, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं ऐसे इंफॉर्मेशन कंटेंट और diabetes रिवर्सल वीडियो आपके लिए बनाता रहता हूं। सो गाइस बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। Friends welcome back my channel mister nutrition and diabetic fit. तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको भी diabetes है तो अगर आप अपनी डाइट में नॉनवेज को ऐड करना चाहते हो या अगर आप अपनी डाइट में नॉनवेज को ऐड कर रहे हो तो क्या इससे आपका ब्लड शुगर लेवल इंक्रीज तो नहीं होगा, क्या आपको इसे अपनी डाइट में रेगुलर यूज कर सकते हो, और अगर कर सकते हो तो आपको कितनी अमाउंट में डेली chicken खा सकते हो। क्योंकि गाइस diabetes में जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है वो है उस फूड का पोर्शन। तो इसलिए आपको हर फूड खाने से पहले उसके न्यूट्रिशन के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इसी पर ही आपकी diabetes निर्भर है। तो गाइस इसलिए मैं नॉन वेज के जो सबसे पहले आपसे बात करता हूँ वो है chicken थाई के बारे में। हम chicken थाई को ले लेते हैं कि 100 ग्राम chicken थाई में, क्योंकि ज़्यादा जो यूजेबल आता है, जहाँ ज़्यादा chicken में हम लोग खाते हैं वो ज़्यादा chicken, chicken ही खाते हैं, इसलिए जो 100 ग्राम chicken थाई का न्यूट्रिशन है उसमें आपको 100 ग्राम chicken थाई में आपको 24 ग्राम प्रोटीन मिलता है और इसमें आपको 0 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स मिलती है और इसके साथ आपको 7 से 8 ग्राम आपको फैट भी मिल जाती है और इसी के साथ आपको इसमें 100 ग्राम में 135 मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल भी मिलता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसे diabetes में खाना चाहिए। तो गाइस जैसे मैं आपको, आप मेरी पिछली कोई भी diabetes की वीडियो देख लो, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूं कि जो आपका ब्लड शुगर लेवल इंक्रीज होता है वो होता है कार्बोहाइड्रेट की वजह से। जिस फूड में जितना ज्यादा कार्बोहाइड्रेट्स होगा उस फूड का उतना ज्यादा ग्लाइसेमिक लोड ज्यादा होगा। तो जिस फूड का ग्लाइसेमिक लोड ज्यादा होगा वो फूड आपका diabetes को, आपके ब्लड शुगर लेवल को उतना ज्यादा स्पाइक करेगा। तो जैसे chicken, chicken में आपको मिलता है जीरो ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स। तो इसलिए अगर आपको नॉनवेज खाना का, नॉनवेज खाना है, जहां आप अपनी डाइट में नॉनवेज को खा रहे हो, तो आप बेझिझके नॉनवेज को खा सकते हो, इससे आपका ब्लड शुगर लेवल इंक्रीज नहीं होगा। बट गाइस यहां बात आती है कि हमने यहां सिर्फ और सिर्फ diabetes को ही नहीं देखना है, हमने अपनी ओवरऑल हेल्थ के बारे में भी जानना है, क्योंकि जो chicken है उसमें आपको जीरो ग्राम फाइबर मिलते हैं और जीरो ग्राम फाइबर होने से अगर आप ज़्यादा chicken खाएंगे तो आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो जाएगी। और मैं आपको एक बात बिल्कुल क्लियर कर दूं कि ये जो diabetes है, जहां ओवरऑल हमारी बॉडी में जितनी भी बीमारियां लगती हैं उसकी जो मेन जड़ है वो है कॉन्स्टिपेशन। सो इसलिए गाइस आपको ओनली आपको diabetes के द्वारा ही नहीं इसको देखना है, क्योंकि अगर आपको diabetes, आप chicken को आराम से खा सकते हो, लेकिन उसके पोर्शन को भी देखना है कि आपने एक दिन में कितना chicken खाना है, कितना chicken आपके लिए सेफ है, या आपको chicken किसके साथ खाना है कि जिससे आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या ना हो। दूसरा ये है कि इसमें आपको 135 mg cholesterol मिलता है, जो कि आपकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ये आपका diabetes को तो, आपकी diabetes को तो स्पाइक नहीं करेगा, लेकिन ओवरऑल आपकी जो हेल्थ है उसमें बहुत हानि पहुंचाएगा। जैसे कि आपको इससे हार्ट डिसीज हो सकते हैं, किडनी फेल हो सकती है, आपका ब्लड कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा इससे। तो इसलिए आपको हर फूड का जो पोर्शन साइज है उसको मेंटेन रखकर ही आपको हर फूड को खाना चाहिए। तो गाइस देखो, अगर आपको diabetes है तो आप इसको ले सकते हो, नो इशू, आप इसको जितना मर्जी ले सकते हो, नो इशू। बट लेकिन गाइस हमने diabetes के साथ साथ अपनी और हेल्थ का बेनिफिट भी तो देखना है। अगर आप इसको ज्यादा पोर्शन में खाओगे, diabetes तो आपका रिवर्स हो जाएगा, मतलब कि आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वो तो स्पाइक नहीं करेगा, लेकिन आपकी जो ओवरऑल ओवर हेल्थ है उसमें इश्यू आने शुरू हो जाएंगे, आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाएगी, जो कि सभी बीमारियों की जड़ है। तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको डेली कितना और किसके साथ और कब और कैसे इसको खाना है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आप डेली मिनिमम की 200 ग्राम से मैक्सिमम 300 ग्राम तक आप डेली chicken खा सकते हो, नो इशू।
और दूसरा ये कि आपको जो chicken है वो कैसा खाना है। आपको सबसे पहले मैं बात बता दूं कि आपने फ्राई chicken नहीं खाना, ओनली diabetes के लिए नहीं, जितने भी लोग खाते हैं आपको कभी भी फ्राई chicken नहीं खाना चाहिए, क्योंकि अगर आप chicken को फ्राई करते हैं, पहली बात उसका fat content, bad cholesterol content बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और उसके अंदर जितना कोलेस्ट्रॉल होता है उसकी जो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा है वो chicken के अंदर और ज़्यादा बढ़ जाती है, जो कि आपकी सेहत के लिए और ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट डालती है। तो इसलिए आपने बॉइल्ड chicken या आप तंदूरी chicken खा सकते हो, नो इशू। और तीसरी बात यह है कि आपको जितना भी chicken खाना है उसके साथ आपने वेजिटेबल को ऐड जरूर करना है। आप कोई भी वेजिटेबल, रॉ वेजिटेबल या सब्जी कोई भी खा सकते हो। ज़्यादा ध्यान रखें कि आपने सैलड खाना है, जैसे कि सलाद, अपना बंद गोभी, पत्ता गोभी, टमाटर, खीरा, आपने प्याज वगैरह जो मर्जी ले सकते हो। आपने उसको एक प्लेट जरूर सैलड की खानी है, क्योंकि सैलड में आपको हाई अमाउंट ऑफ फाइबर मिल जाता है और फाइबर की आपको डेफिशिएंसी होगी। इसलिए आप अगर इसको chicken के साथ सैलड को ऐड करेंगे तो आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं रहेगी, जिससे आपको अपने chicken में जितने भी आपको न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे वो सारे के सारे मिलेंगे। आपको chicken से बेनिफिट होगा, ना कि हार्मफुल होगा। इसलिए अगर आपने डेली chicken खाना है, 200 टू 300 ग्राम आप chicken खा सकते हो और उसके साथ 200 टू 300 ग्राम सैलड भी जरूर आपने ऐड करना है। इससे आपको आपकी diabetes रिवर्सल में भी आपको हेल्प मिलेगी और साथ में आप कोई भी आपको अगर बीमारी वो नहीं लगेगी और आपको प्रोटीन कंटेंट भी इससे पूरा मिलता है, जिससे आप अपने मसल लॉस होने, क्योंकि diabetes में बहुत ज़्यादा लोगों के जो मसल होते हैं वो लॉस होने शुरू हो जाते हैं। इससे आपके जो मसल लॉस हो रहे हैं उसमें भी आपको बहुत बढ़िया इफेक्ट मिलेगा, जिससे आप अपने मसल को और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। सो, इसलिए गाइस मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप डेली अपनी डाइट में chicken को ऐड कर सकते हैं। इससे आपका जो आपकी जो diabetes है उसमें कोई भी ऐसे इफेक्ट नहीं डालेंगे जिससे आपका ब्लड शुगर लेवल स्पाइक होगा। बस आपने ये ध्यान रखना है कि आपने कितना, कब और किसके साथ chicken को लेना है। सो गाइस ऐसी और अमेजिंग वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि गाइस जब मैं भी अपनी diabetes रिवर्सल जर्नी में था तो मैं भी डेली chicken खाता था। मैं आपको झूठ नहीं बता रहा हूं, मैं डेली chicken खाता था, जिससे मेरा जिससे मेरी बॉडी है वो कम से कम भी 3 से 4 केजी गेन हुई और साथ में मेरा जो diabetes है, मेरा ब्लड शुगर लेवल है वो भी मेरा मेंटेन रहने लगा। सो इसलिए आप भी अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप भी डेली chicken खा सकते हो। सो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो बनाता हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जैसे मैंने अपनी diabetes को कंट्रोल किया, अपने ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल किया और साथ ही साथ अपनी बॉडी को भी गेन किया, वैसे ही मैं आपको ये इन वीडियो के जरिए मैं भी आपको बताना चाहता हूँ कि आप कैसे अपनी डायबिटीज़ को रिवर्स कर सकते हो, अपने ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल रख सकते हो और जिसका जो वेट बहुत ज़्यादा कम है वो अपना वेट को कैसे बढ़ाएं। ऐसी और अमेजिंग वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए ऐसी और वीडियो लेकर आऊँ। मैं आगे ऐसी और वीडियो लाऊंगा जिससे आप जो डायबिटीज़ पेशेंट है खासकर वो अपना वेट को कैसे गेन कर सकते हैं और जो बहुत मोटे हैं जिसको टाइप टू डायबिटीज़ होती है वो अपने वेट को कैसे मेंटेन कर सकते हैं। सो, इसलिए प्लीज़ thank you. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।